हमारे समाच में एक तरहे का भेदभाव है कौशल के खिलाफ हम ऐसा मानते हैं कि रेलवी स्टेशन में एक बाबू बनना रीटेल करमचारी बनने से एक बेहतर नौकरी है मुझा लगता है कि अभी हमारे देश को इसकी सबसे ज्यादा जरूरत है और मैंने सुना है कि महराश्टर के कोशल विभाग के प्रमुक सचेव भी आज यहां आए हुए है और मेरा ये यकीन है कि अगर आप में आत्मों विश्वास है तो ये दुनिया खुद बतल जाएगी मैं चाता हूँ कि आप इस पर थोड़ी बात करें क्योंकि यहां आए कुछ बहुती महनती लोगों के लिए ये जानना बहुती जरूरी है ताकि वो समाज में इजज़त पा सकें और खुद की इज़़त कर सकें दुनिया का आपकी इज़़त करना आपके आस पास की दुनिया का गुण है अगर उनमें ये गुण है तो वो आपकी इज़़त करेंगे मुझे पता है कि इसके बारे में बहुत कुछ कहा जा चुका है लेकिन खुद अपनी इज़त करना मुझे लगता है कि ये थोड़ा पागलपन है इज़त करना दो लोगों के बीच होता है क्या इज़त करना दो लोगों के बीच ही होता है मतलब आप किसी की इज़त करते हैं क्योंकि वो वैसे हैं मैं अपनी इज़त करता हूँ आप जरूर पागल हैं क्योंकि ये चीजें आजकाल अमेरिका में ये बहुत बड़ी बात हो गई है लोग कहते हैं पहले वो कहा करते थे मैं भगवान में विश्वास करता हूँ अब वो कहते हैं मैं खुद में विश्वास करता हूँ पहले वो किसी से कहते थे मुझे तुम से प्यार है इन दिनों वो कहने लगें मुझे खुद से प्यार है देखिए प्यार के लिए विश्वास के लिए इज़त के लिए आपको दो लोगों की जरूरत होती है अगर आप अपने आप में ही दो बन चुके हैं तो मुझे यकीन है कि आप पागल होने वाले हैं अगर आप सच में अपने अंदर दो बन जाते हैं तो हम कहेंगे कि आप स्किजोफ्रेनिक हैं है ना? इस विशए पर बहुत सारे लोगों ने, चाहे वो धार्मिक लोग हों या नई युक ये दार्षनिक हों, हर तरह के लोगों ने काम किया है। मैं खुद से प्यार करता हूं, मैं अपनी इज़त करता हूं, मैं अपने उपर विश्वास करता हूं, मैं और मेरा एगो, मैं और मेरी आत्मा और ना जाने क्या-क्या मैं आप सब से पूछ रहा हूँ आप सभी से क्या आपके शरीर में एक इनसान है या दो लोग है प्लीज इसी वक्त अच्छे से सोच लीजे एक या दो तो ये खुद की इज़त करने वाली सोच को खत्म करना पड़ेगा क्योंकि इससे आप में बहुत सारी उम्मीदे जाग जाती हैं मैं अपनी इज़त करता हूँ मुझे लगता है कि मैं कोई बड़ा आदमी हूँ और अब मैं चाहता हूँ कि आप भी मेरे साथ ऐसे ही पेश आएं और जब ऐसा नहीं होगा तो मैं खफा हो जाऊंगा गुस्सा हो जाऊंगा ऐसी चीज़े होंगी मुझे खुद अपनी इज़त करने की कोई जरूरत नहीं है लेकिन अगर मैं किसी दूसरे की इज़त करता हूँ तो शायद यह उनके गुणों की वज़े से भी नहीं हो मेरे गुण की वज़े से मैं किसी की इज़त करता हूँ एना देखिए अगर आप किसी को उची निगाहों से देखते हैं तो ये जरूरी नहीं कि वो व्यक्ती बहुत उचा हो बात ये है कि आप जीवन में कुछ सीख रहे हैं, आप अपने जीवन में उपर बढ़ रहे हैं, इसलिए आप उची निगाह से देख रहे हैं, अगर आप उची निगाहों से देख रहे हैं, तो आप उचे उठ रहे हैं, अगर आप किसी को नीची निगाहों से देख रहे हैं, यानि तो इज़त देना दो लोगों के बीच होता है मुझे नहीं पता कि ये कैसे हो सकता है कि अपने अंदर मैं खुद को इज़त देता हूँ खुद पर विश्वास करता हूँ खुद से प्यार करता हूँ ये चीजें कोई पागल इनसानी बोल सकता है